मेरा नाम Dr. Sonali Pandey है। मैं JECRC University में Associate Professor के पद पर कार्यरत हूँ। आज जो हमारी चर्चा का विषय है वह है FUNGI. FUNGI थैलोफाइटा समूह का एक महत्वपूर्ण ऑर्गेनिज्म है। थैलोफाइटा समूह बेसिकली एल्गी, FUNGI और ब्रायोफाइटा का समूह है, जिसके अंदर एल्गी, FUNGI और ब्रायोफाइटा तीनों वह ग्रुप है जिसके अंदर एक कायिक संरचना में थैलस एक अलग तरीके से जड़, तना व पत्ती में विभेदित नहीं होता। FUNGI टर्म की उत्पत्ति फंगोर से हुई है, जिसका अर्थ है टू फ्लरिश, अर्थात फलना फूलना, और इसकी स्टडी को हम कहते हैं माइकोलॉजी। माइकोलॉजी का उत्पत्ति हुई है टर्म माइकोस से। माइकोस मीन्स मशरूम। FUNGI की अगर हम हिस्ट्री की बात करें तो यह एक बहुत पुराना ऑर्गेनिज्म है, पुराने वेदों में मिलता है, जिसमें इसको एज ए पॉइजनस FUNGI या एक तरह से आप कह सकते हैं किसी भी व्यक्ति को मारने के लिए भी इनका उपयोग किया जाता था। क्लासिफिकेशन की अगर हम बात करें तो FUNGI को दो मेजर ग्रुप में क्लासिफाई किया गया है। एक है मिक्सोमाइकोटिना समूह और दूसरा है यूमाइकोटिना समूह। मिक्सोमाइकोटिना समूह वह है जिसके अंदर बेसिकली उन FUNGI ग्रुप को सम्मिलित किया गया है जिनमें FUNGI के जैसे वास्तविक कैरेक्टर्स जैसे कि सेल वॉल का पाया जाना, सेल वॉल का काइटिन का बना होना, यह पाया जाता है। लेकिन यह ग्रुप जो मिक्सोमाइकोटिना समूह है इसे हम आद्य FUNGI का समूह भी बोलते हैं, क्योंकि इनके कैरेक्टर्स बहुत कुछ जंतुओं में प्रोटोजोआ नामक नॉन कॉर्डेट से मिलते जुलते हैं। इसलिए कुछ साइंटिस्ट का ये मानना है कि यह प्रोटोजोआ से उत्पन्न हुए हैं, अर्थात द मिक्सोमाइकोटिना समूह की उत्पत्ति प्रोटोजोआ से हुई है या प्रोटोजोआ समूह इन मिक्सोमाइकोटिना समूह से उत्पन्न हुए हैं। नेक्स्ट जो दूसरा क्लासिफिकेशन में हम जिस समूह को रखते हैं वह है यूमाइकोटिना समूह, जिसको हम ट्रू FUNGI या वास्तविक कवक भी कहते हैं। इस ग्रुप के अंदर बेसिकली पांच मेजर फाइला या फाइव मेजर फाइला को आप लोगों ने देखा होगा या स्टडी किया होगा, हमारे आसपास महसूस किया होगा। अब हम अगर बात करें कि वास्तविक FUNGI क्या है, तो वास्तविक FUNGI वह है जिसके अंदर सेल वॉल काइटिन की बनी हुई है। अगर इनकी बात करें कि ये कहाँ पाए जाते हैं तो they are heterotrophs and major decomposers. Heterotrophs means यह अपना भोजन स्वयं उत्पादित नहीं कर सकते, अपने भोजन के लिए यह किसी और सोर्स पर निर्भर करते हैं। और डीकम्पोजर्स, आपने फूड चेन और फूड वेब के अंदर देखा है कि जो टर्शरी कंज्यूमर्स होते हैं उनकी जब मृत्यु होती है तो उनको प्रकृति अपने आप ही डीकम्पोज करती है या नष्ट करती है, अर्थात FUNGI वह समूह है जो कि एक मेजर डीकम्पोजर का पार्ट भी प्ले करता है।
अब हम अगर उसके FUNGI के स्ट्रक्चर की बात करें, थैलस के बारे में बात करें, तो जैसा मैंने आपको पहले बताया कि यह थैलोफाइटा का समूह का एक भाग है। Thallophyta means thallus like, thallus means कि जो बॉडी है that is not divided into stem, root and leaf, अर्थात वो जड़, तना व पत्ती में विभेदित नहीं होती। अगर हम बॉडी को देखना चाहें तो वो लंबे पतले फिलामेंट्स का बना हुआ होता है, जिसे हम हाइफा कहते हैं। ये हाइफा या जालनुमा संरचना आपस में मिलकर माइसीलियम का निर्माण करती है। रिप्रोडक्शन की अगर हम बात करें तो इनमें जनन का प्रकार तीनों प्रकार से होता है, वेजिटेटिव, सेक्सुअल एंड एसेक्सुअल। जब बहुत अनुकूल परिस्थितियां होंगी तो वेजिटेटिव जन रिप्रोडक्शन होगा, जब परिस्थितियां थोड़ी विषम होंगी तो सेक्सुअली रिप्रोडक्शन होता है। अब जैसे हम बात करें, मैंने आपको पहले भी बताया कि पांच मेजर फाइला को हम डिस्कस कर रहे हैं, जिन्हें हम ट्रू FUNGI या वास्तविक FUNGI समूह भी कहते हैं। वह है जाइगोमाइकोटिना समूह, या इसको जनरल टर्म में जाइगोमाइकोटा भी बोलते हैं। जाइगोमाइकोटा आपने घर में देखा होगा, अगर हमारे घर के अंदर जो अचार रखे हुए होते हैं, अगर कोई पुरानी रोटी है या ब्रेड है उसको हम ढककर रख दें, वो सीली हुई है, बारिश के मौसम में ये हमको बहुतायत से देखने को मिलता है, जिसमें ब्रेड के ऊपर आपको सफ़ेद सफ़ेद माइसीलियम जालनुमा संरचना रुई जैसी दिखाई देती है और उसके ऊपर आपको सिरे पर काले काली संरचनाएं दिखाई देती हैं। तो यह जो FUNGI है जाइगोमाइसिटीज समूह का है, जिसे हम, जिसका कॉमन एग्जाम्पल राइजोपस है। इसे हम कॉमन मोल्ड्स भी कहते हैं। मोल्ड्स मतलब FUNGI. इनको हम कहते हैं जनरली यह प्राकृ-, प्राकृतिक रूप से they are primarily decomposers. Decomposers means नष्ट करने वाले, जो ऑर्गेनिक सब्सटेंस है, डेड ऑर्गेनिक मैटर है, उसको नष्ट करते हैं। रिप्रोडक्शन का प्रकार एसेक्सुअल स्पोर्स जनरली स्पोरेंजिया के अंदर प्रोड्यूस होते हैं, जैसे कि नीचे के आपको चित्र में दिखाई दे रहा है, ये काले काले स्ट्रक्चर्स बेसिकली स्पोरेंजिया हैं, जिसके टूटने पर बहुत सारे स्पोर्स रिलीज होते हैं। सेक्सुअल रिप्रोडक्शन जनरली दो अलग अलग हाइफा के, जो कि पॉजिटिव और नेगेटिव स्ट्रेन्स वाले होते हैं। पॉजिटिव और नेगेटिव स्ट्रेन से मतलब है कि इनका न्यूक्लियाई में प्लस और माइनस स्ट्रेन्स हैं और उनके बीच में फ्यूज़न होके या आप कह सकते हैं निषेचन होके जायगोट का निर्माण होता है। ये जायगोट जनरली प्रतिकूल परिस्थितियों अर्थात जब टेम्परेचर, मॉइस्चर और न्यूट्रिशन की उप-, उत्प-, उपस्थिति बहुत कम होती है, उस दौरान ये सेक्सुअल रिप्रोडक्शन में पार्टिसिपेट करते हैं और जायगोट का निर्माण करते हैं। ये जायगोट पूरे वर्ष निष्क्रिय अवस्था में पड़े रहते हैं और जब फेवरेबल कंडीशंस आती हैं तो अर्धसूत्री विभाजन द्वारा बहुत सारे जूस्पोर्स का निर्माण करके पुनः एक नई लाइफ साइकिल के अंदर एंटर करते हैं।
अब जाइगोमाइकोटा के यह रिप्रोडक्शन बता रहा है जिसमें आपको माइसीलियम दिखाया जा रहा है। ये माइसीलियम सबस्ट्रेट से किस तरह से न्यूट्रिशन एब्जॉर्ब कर रहा है ये इस चित्र में आपको दिखाई दे रहा है। इसके बाद आप ये दे रहे हैं किस प्रकार से इसमें सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा जाइगोस्पोर का निर्माण हो रहा है। दो विभिन्न विभेद के न्यूक्लियाई जिसमें प्लस और माइनस न्यूक्लियाई हैं, एक दूसरे के निकट आते हैं, इनके बीच में कांटेक्ट होता है, उनकी टिप्स में फ्यूजन होता है। Then they forms the diploid structure zygote which secrete a thick wall around it and forms a resistant zygospore. The next member is the Oomycetes. इस ऊमाइकोटा समूह को हमने आसपास rajasthan में रहते हुए आपने देखा होगा कि सरसों के ऊपर सर्दी के दौरान कई सफ़ेद सफ़ेद संरचनाएं आपको इसकी पत्ती पर दिखाई देती हैं। तो यह पत्ती जो है ये FUNGI ऊमाइकोटा के समूह का ही है, जिसे हम वाटर मोल्ड्स भी कहते हैं और इसको मिल्ड्यूज कहते हैं। इसके द्वारा होने वाली बीमारी को मिल्ड्यूज कहा जाता है। मिल्ड्यू अर्थात गीली। इसमें आपको पत्ती की सतह पर सफ़ेद सफ़ेद जालिकावत संरचनाएं दिखाई देती हैं। यह जालिकावत संरचना इनके एसेक्सुअल रिप्रोड्यूसिंग बॉडीज हैं जिनके द्वारा स्पोरेंजिया का निर्माण होता है। ये स्पोरेंजिया हवा में तैरते हुए एक प्लांट से दूसरे प्लांट तक इन्फेक्शन को फैलाते हैं। ऊमाइसिटीज के बारे में यहाँ आपको प्रदर्शित किया गया है कि ये वाटर मोल्ड्स हैं, मिल्ड्यूज कहलाते हैं। जनरली इनके द्वारा होने वाली बीमारी पोटैटो ब्लाइट है। सेल वॉल इनकी सेलुलोज की बनी हुई होती है, इसलिए ऊमाइसिटीज समूह को यह माना जाता है कि ये प्लांट ग्रुप के ज़्यादा सन्निकट हैं। इनके हाइफा के अंदर हम हाइफा को सीनोसिटिक हाइफा बोलते हैं, जिसके अंदर मल्टीपल न्यूक्लियाई हैं, क्योंकि इनके अंदर सेप्टा फॉर्मेशन नहीं होता। और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन के द्वारा दौरान इनमें फ्लैजिलेट जूस्पोर्स बनते हैं, जिनका स्ट्रक्चर प्रोटोजोआ के यूग्लीना से बहुत कुछ मिलता जुलता है। तीसरा मुख्य समूह बेसिडियोमाइसिटीज FUNGI है, जिसे हम कप FUNGI या आप कह सकते हैं आप मशरूम ग्रुप ऑफ FUNGI भी कहते हैं। आपने जब घने जंगलों में इनको अपने पेड़ों के आसपास देखा होगा, आपको इन पुराने तनों में, जंगलों में, खेतों में इस तरह की संरचनाएं बारिश के मौसम में बहुत सारी दिखाई देती हैं। ये सारे ही बेसिडियोमाइसिटीज समूह की FUNGI हैं। बेसिडियोमाइसिटीज इसलिए भी इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये पौधों के अंदर rust and smut disease cause करती है। यह रस्ट और स्मट इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि हमारे खाद्यान्न जो कि बेसिकली ग्रामीणी समूह के प्लांट्स हैं, उनकी पत्तियों पे और उनके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स के ऊपर यह ये डिजीज़ फैलती है, जिससे कि गेहूं और अन्य ग्रामीणी पौधों का उत्पादन बहुत कम हो जाता है। अंतिम समूह जो है वह FUNGI इम्परफेक्टाई, जिसे हम आर्टिफिशियल क्लास ऑफ FUNGI भी बोलते हैं, उसको रिप्रेजेंट करता है ड्यूट्रोमाइकोटा समूह। यह ग्रुप बिल्कुल ही अलग है और साइंटिस्ट ने उन सभी FUNGI जिनके अंदर एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन ही डिनोटेड है और सेक्सुअल रिप्रोडक्शन के बारे में कोई सूचना नहीं है, और एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन में इनके अंदर मल्टी सेलुलर कोनिडिया का निर्माण होता है, उन सभी FUNGI समूह को ड्यूट्रोमाइकोटा के अंदर रखा है। यह ड्यूट्रोमाइकोटा समूह जो है, they are not closely related with any other group of fungi, but they have a common ancestry, they are polyphyletic. Polyphyletic means अलग-अलग समूह से इनकी उत्पत्ति हुई है। यह आपने इसको FUNGI आपने घर के अंदर सिट्रस फ्रूट के ऊपर इस तरह की FUNGI देखी होगी, ये पूरा आपको उसको पेनिसिलियम FUNGI को डिनोट कर रहा है। इस तरह से हम कह सकते हैं कि FUNGI वह समूह है जो कि हमारे जनजीवन में एक महत्वपूर्ण योगदान पेश करता है। यह हमारे लिए हानिकारक भी है तो लाभदायक भी है, लेकिन मुख्य रूप से यह हानिकारक ही है क्योंकि ये हमारे जितने भी पेड़ पौधे हैं उन पे यह विभिन्न प्रकार की डिजीजेस कॉज करता है। और कुछ समूह FUNGI का ऐसा है जिसे हम कह सकते हैं यह हमारे लिए लाभदायक है, जिससे हम FUNGI में यीस्ट और दूसरे ग्रुप्स ऑफ FUNGI उसी का एक पार्ट है जिनको हम फूड इंडस्ट्री में, हमारी अल्कोहल इंडस्ट्री में, डेयरी इंडस्ट्री में, लेदर इंडस्ट्री में यूज़ करते हैं। नेचर के अंदर FUNGI का दो तरह से म्यूचुअलिस्टिक एसोसिएशन पाया जाता है, एक है लाइकेन और दूसरा है माइकोराइजा। लाइकेन एसोसिएशन है एल्गी तथा FUNGI का, जिसमें दोनों ही ग्रुप थैलोफाइटा के ग्रुप आपस में मुख्य भूमिका निभाते हैं और एक दूसरे को योगदान देते हैं। एल्गी भोजन बनाती है और FUNGI भोजन का जड़ों द्वारा या अपने माइसीलियम द्वारा किसी भी सबस्ट्रेट से अवशोषण करती है। आज हमने यहाँ इस पे FUNGI के बारे में चर्चा की। धन्यवाद।